तो गाइज़ आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और गाइज़ आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि यहां पे दोस्तों आप सभी लोग अपने फ़ोन में प्ले स्टोर से पेटीएम एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, या तो फिर किसी भी एप्लीकेशन को आप सभी लोग प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि कैसे गाइज़ आप सभी लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले गाइस हमें प्ले स्टोर का प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा, क्योंकि यही जो एप्लीकेशन है उससे हम जो है बहुत सारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, तो जो है इसमें ही प्रॉब्लम आ रही है। तो इसको सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले तो गाइस आप जो है अपने फ़ोन को बंद कर कर दीजिए, यानी कि पावर ऑफ कर लीजिए और उसको ऑन करिए। हो सकता है दोस्तों इस ऐसा करने के बाद आपके फ़ोन में दोस्तों प्ले स्टोर जो है वो वर्क करना लगे और यहाँ पे आप जो है किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो हो सकता है इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, लेकिन फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है, प्ले स्टोर से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिखना है गूगल प्ले स्टोर। तो जैसे ही आप लिखेंगे तो यहाँ पे आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फोर्स स्टॉप करके ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आप जो है क्लिक कीजिए और इसको फोर्स स्टॉप कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टोरेज पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको क्लियर डाटा कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी और आपके फ़ोन में प्ले स्टोर एप्लीकेशन जो है वो वर्क करने लगेगा। और इससे दोस्तों आप जो है किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं अपने फ़ोन में। ओके, तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।